Everyone, welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत thank you मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपकी प्रिपरेशन और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव हो। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं उस टॉपिक का नाम है discuss various social construction of gender. हाँ दोस्तों, ये ऑन डिमांड टॉपिक है। बहुत सारे दोस्तों लोगों की डिमांड थी, सर इस पर आप एक वीडियो बना दो, ठीक है ना। बहुत सारे जैसे कि सुस्मिता सिंह जी हुए, रोशन जी हुए, अभिषेक कुमार हो गए, प्रीमित कौर हो गई, ठीक है ना, रवीना जी हो गए। इस तरीके से बहुत सारे व्यूअर्स, बहुत सारे लिसनर, बहुत सारे दोस्त का डिमांड था, सर इस पर आप वीडियो बना दो एक, प्लीज ज़रूरी है। तो इस टॉपिक पर मैंने आप लोग के लिए आज ये वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों ये टॉपिक उन सारे स्टूडेंट्स के लिए भी हेल्पफुल होगा जो B.Ed किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, है ना, कहीं से भी कर रहे हैं, सारे यूनिवर्सिटी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से टू the point इस सेशन में मैंने सारा कुछ इंक्लूड कर रखा है आपके लिए। और एक्सप्लेनेशन अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखा जाए तो हिंदी और इंग्लिश दोनों एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा। हिंदी में आपको मैं एक्सप्लेन करते चलूँगा, नोट्स आपको इंग्लिश में मिल जाएगी, ठीक है ना। आप मुझे टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम का यहाँ पर दिया हुआ है लिंक, और आप मुझे मेल भी कर सकते हैं किसी भी क्वेरी के लिए। आप वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इसको लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें, क्योंकि शेयरिंग is caring, ठीक है दोस्तों। आज हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले Meaning of Gender को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे वीडियो मैंने Gender School and Society से बना रखा है, आप मुझे, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर Gender School Society से बहुत सारे वीडियो उसमें आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। फिर भी मैं आज इसमें बताऊंगा कि जेंडर क्या होता है। दोस्तों जब जन्म होता है, कोई भी बच्चा का जब जन्म होता है तो दो फॉर्मेशन में, वो दो कंस्ट्रक्शन में जन्म होता है, दो ही बायोलॉजिकली अगर डिटरमाइंड अगर हम बात करें तो सेक्स में जन्म होता है। तो मेल और फीमेल दो सेक्स होते हैं। लेकिन जो समाज होते हैं दोस्तों, समाज जिसको हम सोसाइटी कहते हैं, वो हमारे जेंडर यानी सोसाइटिकल कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करें, कंस्ट्रक्टेड की बात करें, तो सोसाइटी समाज जो एक बनाता है दो फॉर्म में, एक मैस्कुलिन और दूसरा फेमिनिन। तो मैस्कुलिन और फेमिनिन जो है ग्रामेटिकल पर्पस से भी दोस्तों जेंडर का एक फॉर्म है। तो जेंडर एक ग्रामेटिकली, सोशली ये सारी चीज़ें कंस्ट्रक्टेड है। लेकिन जन्म जब बच्चा का होता है तो बायोलॉजिकली अगर देखा जाए तो सेक्स के रूप में होता है, मेल और फीमेल के रूप में होता है दोस्तों, ठीक है ना। लेकिन हमारा समाज मैस्कुलिन और फेमिनिन करके दो टाइप के जेंडर बनाते हैं। अब तो सरकार ने यहाँ तक ट्रांसजेंडर को भी मान्यता दे दी है, है ना, जिसमें फीमेल की परसेंटेज डबल एक्स वाई या फिर डबल वाई एक्स, इस तरीके से अगर कैरेक्टरिस्टिक्स यानी फीमेल फेमिनिन की परसेंटेज मेल की परसेंटेज जिस बच्चे में ज़्यादा होती है उसको ट्रांसजेंडर की कैटेगरी में डाला जाएगा। समाज इससे दूर भागते रहता था, लेकिन अब समाज ने अभी तो एक्सेप्ट नहीं किया है कम्प्लीटली, लेकिन धीरे धीरे वो भी एक्सेप्ट करने लगेंगे। फिलहाल सरकार गवर्नमेंट जो है इसके इसको समाज में एक इज्जत के रूप में एक वैल्यू दी है, सभी जगह उसकी एक रिजर्वेशन सीट अलॉट की है जिससे उनको समाज में एक इज्जत मिल सके। तो इस तरीके से जो होता है सोशली जो होती है दोस्तों, सोसाइटी एक जेंडर क्रिएशन करता है, जेंडर की कैरेक्टरिस्टिक्स कह सकते हैं, एक सब्जेक्टिव क्या कह सकते हैं क्रिएट करता है, डिटरमाइन कह सकते हैं, समाज के द्वारा क्रिएट किया जाता है। अगर डब्ल्यू एच ओ की बात करें, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, तो जेंडर का मतलब होता है कि द सोशली कंस्ट्रक्टेड रोल, यानी सोसाइटी के द्वारा constructed roles, behaviour, activity, attribute जो सोसाइटी देता है एक मेन और वुमेन के रूप में, अप्रोप्रिएट फॉर मेन और वुमेन कह सकते हैं कि जेंडर रेफर, जेंडर क्या रेफर करता है भाई, सोशली कंस्ट्रक्टेड रोल्स है, बिहेवियर है, एक्टिविटी है, एट्रीब्यूट है जो given by society considers appropriate for men and women. ये डिफिनेशन आपका है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग। तो ये तो आपका है जेंडर, मीनिंग ऑफ जेंडर है। कुछ और भी देखते हैं कि जेंडर वर्ड कहाँ से आया है। दोस्तों जेंडर का जो वर्ड है एक लैटिन वर्ड से आया है, जेनस से आया है, ठीक है ना। जेनस का मतलब होता है काइंड और रेस, काइंड और रेस होता है, ठीक है ना। जेंडर एक साइकोलॉजिकली और कल्चरल रेफरिंग है जो मेलनेस और फीमेलनेस की फीलिंग को शो आउट करता है, इन्फ्लुएंस करती है। Gender may also refer to society evaluation behaviour, masculine और फेमिनिन। ये सारा कुछ आपका सोसाइटी के द्वारा जेंडर एक क्रिएट किया हुआ एक सब्जेक्टिव, एक आ, एक सब्जेक्टिव फीलिंग है दोस्तों। Social and cultural definition of men and women are called gender, यानी सोशली और कल्चरल डिफिनेशन मेन और वुमेन का जेंडर कहलाता है। जैसे कि सोसाइटी डैट मेक्स रूल्स, है ना, सोसाइटी ने एक, समाज ने एक रूल्स बना रखा है कि girls will stay in the house, लड़कियां घर में रुकेगी, लड़कियां घर के लिए बनी है, लड़कियां घर में काम करेंगी, बच्चे पालेंगी, बच्चे जन्म जन्म देना ये बायोलॉजिकली टर्म है दोस्तों, लेकिन बच्चे पालना, घर में रुकना, घर में ही रह के काम करना, that is called gender discrimination and gender bias. While a boy can go out और that a girl to give in less food, you can say कि बॉय बाहर जाकर कमा सकता है, केयर टेकर हो सकता है, प्रोटेक्टर हो सकता है। That is the created by our society, not physically not biologically term. ये हमारे समाज ने ऐसा एक कंस्ट्रक्ट कर रखा है कि लड़के जाके बाहर काम करेंगे और लड़कियां घर में रहेगी, लड़के लड़कियों के प्रोटेक्ट करेंगे, वो प्रोटेक्टर होगा as a soldiers. Girls given less food to eat and less time to play than boy. ये भी यहाँ तक कि अगर घर में खाना है, अगर बॉय और गर्ल है और खाना एक ही बच्चे को खाने लायक है, तो पहला प्रायोरिटी घर के जो मेंबर्स होते हैं फैमिली, वो बॉय को देते हैं। यानी बच्चे जो है लड़कियां कम खा के भी रह सकती है, किसके कंपेयर में, बॉय के कंपेयर में। बॉय जो है उसको वो ज़्यादा खेलेगा, बाहर जाके खेल सकता है, लेकिन लड़कियां को ज़्यादा खेलने की परमिशन नहीं है। कौन बोला ये? हमारे समाज ने बोला। हमारे समाज ने ये सारे चीज़ें कंस्ट्रक्ट कर रखा है टर्म, ठीक है ना। तो यही चीज़ें है कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर, यानी जो हमारे सोशल है, सोशल कंस्ट्रक्शन, समाज में क्या क्या टर्म है जो जेंडर से, जेंडर के सराउंडिंग कंस्ट्रक्ट करते हैं चीज़ों को, जो आइडियोलॉजी को कंस्ट्रक्ट करते हैं, कौन कौन से विचारधाराएं हैं देखते हैं, कौन कौन से टर्म है जो ये सारे चीज़ें हम सीखते हैं, कौन कौन से टर्म है जहां पर हम लोग जेंडर के बारे में सीखते हैं, अच्छा बुरा सही खराब सब कुछ, ठीक है। तो दोस्तों कंस्ट्रक्टर एजेंट अगर हम बात करें जो हमारे समाज में, समाज, समाज किसको बोल रहे हो? समाज का मतलब फैमिली, समाज का मतलब हमारा दोस्त, पीयर ग्रुप्स, समाज का मतलब सोशल क्लासेस, समाज का मतलब मीडिया, सोशल का मतलब स्कूल, समाज का मतलब नेबरहुड, पड़ोसी। इसी से तो कंस्ट्रक्ट समाज कहलाती है। एरिस्टोटल ने भी कह रखा था कि समाज क्या है, समाज, we are a living beings and now we live in a society, है ना। सोसाइटी एक ह्यूमन जो होते हैं वो सोसाइटी, समाज में रहना चाहता है, they should live in society. तो जब समाज में आप रहोगे, हम लोग एक सोशल एनिमल है, सामाजिक मनुष्य प्राणी है, तो समाज में रहेंगे तो समाज मतलब इन्हीं सबसे क्रिएट होगा, फैमिली, दोस्त, सोशल क्लास, मीडिया, अगल बगल पास पड़ोस, स्कूल, है ना। इन सारे चीज़ों को वन बाय वन करके समझते हैं। दोस्तों फैमिली की अगर हम बात दोस्तों अगर हम फैमिली की बात करें तो ये पहला ऐसा एजेंट होता है जो जहां पर हमारे मेंटली फिजिकली एवरीथिंग कंस्ट्रक्ट होती है, है ना। बेसिक अगर बोलते, बेसिक स्कूल बोले, बेसिक एजेंट बोले तो फैमिली को कहा जा सकता है। ये हमें फाउंडेशन प्रोवाइड करता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट में, हमारे मेंटल डेवलपमेंट में, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में, फिजिकल डेवलपमेंट में ये फाउंडेशन प्रोवाइड करती है दोस्तों फैमिली। हमारी हमारी फैमिली जो होती है प्रोवाइड कंपेंसिव लव, सिक्योरिटी, किसको? बच्चे लोगों को, है ना। कंस्टिट्यूएंट मेंबर्स। फैमिली जो होती है दोस्तों, small group and more closely knit social system, society से बहुत ज़्यादा क्लोज होता है। इसीलिए तो वाइगोत्स्की महोदय ने उन्हें सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट भी कहा जाता है वाइगोत्स्की को। तो लेव वाइगोत्स्की ने कहा था कि बच्चों को समाज में छोड़ो, समाज से वो सीखेगा, जैसा समाज रहेगा उस हिसाब से उसकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट होगी। Cognitive in the sense mental development होगा, है ना। अगर बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा उस टाइप के लोगों के साथ इंटरेक्ट करता है, मैच्योर्ड लोगों के साथ, वेल एजुकेटेड लोगों के साथ, वेल क्वालिफाइड लोगों के साथ, वेल कंस्ट्रक्ट सोसाइटी के साथ अगर इंटरेक्ट करता है तो उसकी डेवलपमेंट अच्छी होगी, उसकी मेंटल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी कम कंपेयर टू उस बच्चे के कंपैरिजन में जो less intellectual development, less less interactions, जैसे कि लेस मैच्योर पर्सन के साथ बच्चों को अगर छोड़ देते हैं, एक एक डल समाज में छोड़ देते हैं, लेजी समाज में आप सोसाइटी में छोड़ देते हैं, तो वहाँ पर बच्चे की डेवलपमेंट धीमी हो जाती है, स्लो हो जाती है, है ना। आ, किसके कंपेयर में? हाई सोसाइटी की इंटरेक्शन सोसाइटी के बच्चे के साथ, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें कह सकते हैं कि यहाँ पर देखने को मिलता है समाज हमारे मेंटल कॉग्निटिव को डेवलप करने में हेल्प करता है। इसीलिए जैसा समाज रहेगा, जैसा फैमिली जैसी, वैसे हम क्या कर सकते हैं, आ, हमारा डेवलपमेंट होता है दोस्तों। दोस्तों स्कूल फैमिली से निकलकर बच्चा ज़्यादा टाइम, अगर सबसे ज़्यादा टाइम देता है, सबसे पहले अपना स्पेंड करता है वो इस अपने कहाँ पर, पहले तो फैमिली है, फैमिली से जब उसका ये होता है वहाँ से शिफ्ट करता है तो वो स्कूल में सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है दोस्तों। तो सोशलाइजेशन और कंस्ट्रक्ट करने में, मेंटली कॉग्निटिव फिजिकली कंस्ट्रक्ट करने में बच्चे का इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्कूल, है ना। इस क्योंकि स्कूल में वो दोस्त बनाता है, पीयर ग्रुप्स बनाते हैं, क्लासमेट बनाते हैं और टीचर्स के साथ इंटरेक्ट करता है, एज अ सबसे ज़्यादा अपने फीलिंग को शेयर करता है फैमिली के बाद टीचर के साथ, फिर उसके बाद आइडियाज़ को एक्वायर्ड करता है स्कूल से, टीचर से, फैमिली, अपने अपने पीयर ग्रुप्स के साथ। तो you can see that कि school is the most important role to construct our mentally uh, socialization and it's important role socialization of gender of any children, ठीक है ना। एजुकेशन सिस्टम जो होता है ये socialize construct student became a members of society, यानी समाज में रहने के जैसा इंसान बनाने में हेल्प करता है स्कूल, है ना। और स्कूल में क्या प्रोवाइड की जाती है? एजुकेशन। एजुकेशन क्या करता है? बच्चों की वैल्यू को सेव करने में, उसके एटीट्यूड, उसकी नीड, उसकी क्या क्या है, वो सारे उसके अनुसार उसको कंस्ट्रक्ट करने में हेल्प करता है, मॉडिफाई करने में हेल्प करता है, है ना। एजुकेशन जो होती है दोस्तों, widen a mental horizon peoples, teaches them a new way of looking themselves and their society.
है ना। टीच स्कूल में ये भी हम लोग सीखते हैं कि कैसे एक दूसरे को कोऑपरेट करना चाहिए, कैसे अपने आइडिया को शेयर करना है, है ना, अपने आइडिया को शेयर करना है, दूसरे के आइडिया को एक्वायर करना है, अच्छे वाले आइडिया को। Education teaches how one is a behave toward his playmates और एडल्ट। कैसे अपने दोस्त, चाहे वो फीमेल हो चाहे मेल हो, कैसे उसके साथ बिहेव करना है, है ना, कैसे अपने क्लासमेट के साथ कैसे कोऑपरेट करनी है, है ना। इस सारे चीज़ें हमें एजुकेशन से सीखते हैं। और एजुकेशन कहाँ प्रोवाइड होती है? स्कूल्स में, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे पीयर ग्रुप्स। दोस्तों नेक्स्ट पीयर ग्रुप्स मतलब दोस्त, सर्किल। स्कूल में बच्चे क्या करते हैं, सर्कल बनाते हैं, सर्किल बनाते हैं, सर्कल नहीं सर्किल बनाते हैं, अपने दोस्त ग्रुप बनाते हैं। तो उसमें क्या करता है बच्चा, अपने सबसे ज़्यादा फैमिली टीचर्स के बाद सबसे ज़्यादा अपनी बातों को शेयर करते हैं, किसके, दोस्तों के साथ, है ना। यहाँ पर बच्चे की मेंटली जो होती है फैमिली और स्कूल और फैमिली के बाद अगर सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है बच्चा, वो होता है पीयर ग्रुप, अपने ग्रुप में। Children come to attach more with their peer group and spend much time, ठीक है। विद अब जैसा पीयर ग्रुप होगा उस हिसाब से उसकी कंस्ट्रक्ट होगी, कंस्ट्रक्शंस होगी, बनावट होगी। और कह सकते हैं कि young people feel more comfortable and enjoy the company of those who are at the same age and have same similar social status. ये भी देखने को मिलता है कि अपने एज के ग्रुप वाले के साथ बच्चे ज़्यादा कंफर्टेबल और ज़्यादा अच्छा फील करते हैं। और साथ ही साथ सोशल स्टेटस, अगर मान लेते हैं अंबानी का बेटा है, मुकेश अंबानी का, तो वो अपने स्टेटस, अपने सोशल स्टेटस के ग्रुप वाले बच्चे के साथ ही रहना पसंद करेगा। एक्सेप्शनल केसेस कुछ भी हो सकता है, जनरली जो जैसा समाज में रहता है दोस्तों उस हिसाब से वो अपना दोस्त सर्किल बना लेता है, है ना। तो इस हिसाब से कह सकते हैं कि एक जिसके पास रिच फैमिली है तो रिच टाइप के दोस्त बनाते हैं, है ना, उसी जैसा एक्सेप्शनल एक आध दो आ गए गरीब अलग बात है, है ना, लेकिन जनरली वो अपने सर्किल में रहना चाहते हैं। तो इस प्रकार से बच्चे सबसे ज़्यादा फैमिली और स्कूल के बाद सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड किसके पास करते हैं, पीयर ग्रुप के पास, है ना। और अपने चॉइस के अनुसार वो अपने क्लासमेट बनाते हैं, फ्रेंड बनाते हैं और वहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं दोस्तों। तो ये आपका पीयर ग्रुप। उसके बाद अफेक्ट कंस्ट्रक्ट, हमारे जो मेंटली फिजिकली कंस्ट्रक्ट करने में हेल्प करता है सोशल क्लास। क्लास बोले तो upper class, middle class, lower class, ये भी इन्फ्लुएंस करता है हमारे डेवलपमेंट को। तो सोशल, इसको देखते हैं, ठीक है। सोशल क्लास से हम एट, अपनी एटीट्यूड को डेवलप करते हैं, अपनी लैंग्वेज को डेवलप करते हैं, है ना। ये सारे कंस्ट्रक्ट करने में, लैंग्वेज को कंस्ट्रक्ट करने में, एटीट्यूड को कंस्ट्रक्ट करने में, सोशलाइज्ड करने में हेल्प करता है हमारा क्लास। क्लास से भी हम क्या करते हैं, अपने आप को काफ़ी सिक्योर और कॉन्फिडेंशियल फील करते हैं दोस्तों।
Social class and status parent greatly affect that a child internalize. जिस पेरेंट्स का क्लास अच्छी है, जो हाई क्लासेस से रिलेट करते हैं, उस बच्चे की डेवलपमेंट अच्छा होता है। एक्सेप्शनल सभी जगह है दोस्तों, बहुत सारे हाई क्लास के बच्चे बिगड़ जाते हैं, आउट ऑफ ट्रैक हो जाते हैं, है ना। लेकिन ऐसा कहना मुस नहीं कह सकते हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी परसेंट ये चांस होता है कि उनके स्ट्रक्चर अच्छे होते, वो अच्छे करते हैं, अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं, कम समय में ज़्यादा अचीवमेंट करते हैं, है ना। सोशल स्टेटस जो होती है फैमिली का, चाहे वो रिलीजियस से हो, जैसे कि हमारे इंडिया में अगर बात करें तो यहाँ सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किसकी, हिंदू की पॉपुलेशन है, उसके बाद किसकी है, मुस्लिम लोगों का। तो बहुत सारे ऐसे माइनॉरिटी है जिसको हम बोलते हैं, मुस्लिम माइनॉरिटी हो गया, क्रिश्चियन माइनॉरिटी हो गया, है ना, ईसाई माइनॉरिटी हो गया, तो वही सारी चीज़ें। तो ये जो माइनॉरिटी जो हो गए वो अपने आप को यहाँ पर कैसा फील करेंगे कंपेयर टू हिंदू, तो आप समझ सकते हैं। तो रिलीजियस के बेस पर स्टेटस अगर आप मान लेते हैं हिंदू हैं तो जहाँ पर जिसकी मेजोरिटी ज़्यादा होती है उस हिसाब से वो सिक्योर और सेफ और कॉन्फिडेंस फील करता है। कास्ट के बेस पर अगर हायर कास्ट में आप रहते हैं, जैसे कि हमारे समाज, अगर भारत की बात करें दोस्तों, तो हमारे भारत के समाज ने कास्ट में डिवाइड कर रखा है, upper class, middle class, lower class, है ना, एससी क्लास, एसटी क्लास, इस तरीके के क्लास। तो जो बच्चा <clears throat> बहुत सारे ऐसे सोसाइटी में देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोग अपने कास्ट को चेंज कर लेते हैं, क्यों? स्टेटस पाने के लिए, अपने अपने को बढ़ा चढ़ा कर दिखाते हैं समाज में। किसके कंपेयर क्यों दिखाते हैं? क्योंकि वो उनको ऐसा लगता है कि हायर क्लास के समाज में ज़्यादा वैल्यू है, तवज्जो है, ज़्यादा उनकी इंपॉर्टेंस ही दी जाती है, तो अपना टाइटल चेंज कर लेंगे, है ना। तो ये ये भी इन्फ्लुएंस करता है। फाइनेंशियली अगर आप स्ट्रांग हैं, एजुकेशनली आप स्ट्रांग हैं, तो आपके डेवलपमेंट में, आपको कंस्ट्रक्ट करने में, मेंटली, फिजिकली या फिर कुछ अदर तरीके से आपको कंस्ट्रक्ट करने में आपको हेल्प करेगा। तो ये सोशल कंस्ट्रक्शन है दोस्तों, ये सारी चीज़ें। क्लास स्ट्रेटिफिकेशन अगर हम बात करें तो अपर क्लास में हम स्टार्ट कर मतलब डिवाइड कर सकते हैं। अपर क्लास में भी हायर, मिडिल, लोअर हो जाता है दोस्तों। मिडिल क्लास में भी तीन क्लासेज आ जाएगा, हायर, मिडिल, लोअर, और लोअर क्लास में भी तीन क्लास आ जाएगा, हायर, मिडिल, लोअर। तो इस तरीके से इस क्लास स्ट्रेटिफिकेशन हो गया दोस्तों, क्लास को हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> दोस्तों हमारे जेंडर कंस्ट्रक्ट करने में, हमारे मेंटली, फिजिकली या फिर जो भी हमारे सोशल कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें मीडिया, मीडिया आज के डेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। मीडिया का मतलब सिर्फ रेडियो और टेलीविज़न नहीं है दोस्तों, मोबाइल भी हो गया। मीडिया का मतलब newspaper, media means movie, video game. ये आज के डेट में हम ज़्यादा हमारे सोसाइटी, हमारे मेंटली स्ट्रक्चर पर हम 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 लोगों को कंस्ट्रक्ट करने यूट्यूब इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है दोस्तों। यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, ये सारे व्हाट्सअप हो गया, ये जो मीडिया प्लेटफॉर्म है दोस्तों, ये ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहा है हमारे मेंटल डेवलपमेंट को, कॉग्निटिव डेवलपमेंट को राइज अप करने में, है ना। तो इसलिए अब मीडिया जो है हमारे लाइफ का एक पार्ट बन गया है, एक लाइफ की इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुकी है। We can't live that this time, अभी की बात करें, we can't live without the use of phone, media. कोई अगर बोलता है कि हम मीडिया का यूज नहीं करते हैं, वो गलत है, क्योंकि किसी ना किसी रूप में वो करता ही करता है। जब आप पेपर, चलो मोबाइल नहीं यूज करते हो, पेपर तो पढ़ते हो ना, तो पेपर भी एक क्या है, एक मीडिया है, मीडिया है, मीडिया का एक फॉर्मेट है, है ना। आप रेडियो सुनते हो तो भी एक मीडियम है मीडिया का। तो this is the medium of media. हम अभी के डेट में, क्योंकि आज की जरूरत है, नीड है मीडिया, मीडियम, क्योंकि हमें अगर न, जब जरूरत नहीं था तो लोग यहाँ से हजारों किलोमीटर पैदल चले जाते थे, जब ट्रेन नहीं थी, बस नहीं थी। अब हमारे पास है तो हम पैदल क्यों जाएं? जब हमारे पास इंफॉर्मेशन एक्वायर्ड करने की चीज़ें हैं तो हमें इंफॉर्मेशन को एक्वायर्ड क्यों ना करें। हाँ, लेकिन उसका एक नेगेटिव पहलू भी है कि ज़्यादा अगर इसके चिपक जाते हैं, मीडिया के साथ ज़्यादा चिपक जाते हैं ये सारे फ़ोन के साथ, तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ता है, है ना। जैसे कि अभी बुल्ली बाई ऐप के आपने देखा था, जिसमें कैसे लोगों ने एक बीटेक किया हुआ बच्चा, है ना, बहुत सारे आईआईटीएन कैसे गलत तरीके से फंस जाते हैं और अपनी अच्छे दिमाग को, अपने अच्छे माइंड को मिसयूज करने में लगा देते हैं। उससे क्या बेनिफिट, उनको पता है, चाहे किसी को भी पता है कि गलत काम का एक दिन यही रिजल्ट होता है कि वो एक दिन आप जाके फंसोगे, आप जाके फंसोगे और उसका अंत क्या होता है, गलत ही होता है। फिर भी गलत काम करने करते हैं, तो ये गलत है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसलिए मीडिया का दोनों इम्पैक्ट पड़ता है, नेगेटिव और पॉजिटिव। अब आप पर डिपेंड करता है कि आपको उसको कैसे, किस वे में हैंडल करना है, कैसे एग्जीक्यूट करनी है अपनी लाइफों में, है ना। मीडिया पर दोनों चीज मिलता है, सेक्सुअल रिस्क, सेक्सुअल कंटेंट भी मिलता है और अच्छी चीज भी मिलती है। तो अब आप क्या कर रहे हो, क्योंकि आपको देखना है कि हम अपने लाइफ को कैसे इन्फ्लुएंस करेंगे, कैसे आगे हम प्रोग्रेस करेंगे दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हैं। We need understand better how to reverse negative impact of media and make it more positive. तो सिर्फ नेगेटिव चीज़ों को ना देखें, पॉजिटिव चीज़ों को भी देखें। मीडिया से हम बहुत सारे पॉजिटिव चीज़ ले रहे हैं और बहुत सारे लॉकडाउन में बच्चे बहुत सारे अपने अपॉर्चुनिटी को समझकर, टाइम को समझकर उसको यूज किया और अपने वीक पॉइंट, अपने <clears throat> सही जो वीक पॉइंट होती है उसको स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प अपने लगाया टाइम को। तो ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लॉकडाउन बहुत सारे लोगों के लिए बैड इम्पैक्ट, बैड कह सकते हैं, बहुत सारे लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी लेकर आया। बहुत सारे ये सारे लॉकडाउन में अपने आप को इम्प्रूव किया, अपने वीक पॉइंट को इम्प्रूव किया, अपने अपॉर्चुनिटी को पहचान कर उसको अपने आप को अपना प्रोग्रेस करने में इम्पॉर्टेंट टाइम दिया। तो ये सारी चीज़ें हम कह सकते हैं कि मीडिया हमें आ, हमें हेल्प भी करते हैं as a positive way and a negative way, दोनों तरीके से। तो अब अब हमें तो मीडिया का दोनों इन्फ्लुएंस है दोस्तों, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों। तो ये सारे जेंडर कंस्ट्रक्शंस था, जेंडर के कंस्ट्रक्शंस एजेंट थे कि क्या-क्या हमारे मेंटली, कॉग्निटिव और फिजिकल को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। I hope ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। फिर भी किसी प्रकार का किसी को डाउट रहा रह गया हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, इसका PDF आप डाउनलोड कर लेना, है ना। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिए। Have a good day, take care, bye bye, tata.